तारे से मुराद मांगना मिलिये Mr. Wish से वो एक इन्सान नहीं है वो एक दूर भी नहीं है तो फिर वो क्या है? Mr. Wish मुरादे पहुचाने वाले उफिसर है एक ऐसा प्राणी जो इनCHARGE है उन मुरादों को पहुचाने का जो मुरादें लोग मांगते हैं जब एक तारा तूटता है, उसकी जिन्दगी बहुत कमाल की है, और उसकी नौकरी उससे भी बड़े कमाल की, पर वो इसके उलाठी सोचता है. एक तूटा हुआ तारा, मैं मुराद मांगता हूँ कि काश मेरी खोई हुई गाय को वापस घर आने का रास्ता मिल जाए. हलो, आपके लिए एक मुराद, मिस्टर विश. मॉली! वो, मैं मुराद मांगता हूँ बीस डॉलर की ताकि मैं वो गेम खरीच सकूँ. मैं तुम्हारी मुराद! वो, वो, बीस डॉलर! ये! मिस्टर विश को नहीं पता, और उसकी साधारन सी जिंदगी में एक असाधारन सा मोड आने वाला है, और बहुत जल्दी ही हालाद बदलने वाले हैं. बहुत ही जल्दी! ये वेन है. वेन की एक समस्या है. ओ, नहीं! उसकी किस्मत बिल्कुल उसका साथ नहीं देती. ये क्या? बुरी बिल्ली! इतनी सुन्दर फूल है. ओ, नहीं! भागो! अब देखे, वेन की किस्मत हमेशा खराब रही है. इसलिए वो बहुत अंतरमुखी हो गया है. कोई दोस्त नहीं, कोई मेल जोल नहीं. बस वो और उसकी विडियो गेम. अब उसी शहर में एक बहुत ही सुन्दर नव्यूती रहती थी, जिसका नाम था डेबरा. और अगर वेन की किस्मत उत्री धुरू रहती, तो उसकी रहती दक्षणी धुरू. वाओ, मिर से खिली-खिली धुप निकली है. मैं तो, मैं तो इस तक पहुची नहीं सकता. ही ननी बच्चे, चलो मैं तुम्हारी मदद करूँ. वाओ! हाँ, डेबरा और वेन, दो ऐसी व्यक्ती, जो हर तरह से एक दूसरे से बिलकुल विप्रीथ है. पर एक बात उन दोनों में एक सी थी. एक उदासी भरा खालीपन, सच्चे प्रेम का अभाव. एक रात, जब डेबरा और वेन, अपनी-अपनी बालकनियों में खड़े थे, आकाश की और देखते हुए, सितारों भरी रात को, एक तूटा हुआ तारा उनकी आँखों के सामने से गुजरा. दोनों ने अपनी-अपनी मुराद मांगी, और ये सब ठीक चाक होता, अगर दोनों ने एक ही मुराद ना मांगी होती, सच्चे प्यार को ढूड़ना. हाँ, पिछले कुछ सौ सालों में ऐसा कभी नहीं हुआ, कि दो या दो से ज्यादा लोगों ने एक ही तारे पर एक ही समय एक ही मुराद मांगी हो. ये विसंगती थी, जिसके द्वारा तारा अपनी चमक खो बैठा. बिना चमक के तारे की मुराद मिस्टर विश पूरी करने में असमर्थ था, पर मुरादे मांगी गई थी, और ये कि उन्हें पूरा होना था, क्योंकि ये ही नियम है. अब मिस्टर विश को उस विसंगती की ओर अपना रास्ता खोजना था, पर ना उसकी नौकरी चली जाती. वो तारा, उसकी चमक खो गई है, मुझे उसकी चमक को बाहल करना होगा, और उसे आसमान में लगाना होगा, पर उसके लिए पहले मुराद पूरी की जानी चाहिए, तभी जाकर तारा दुबारा आकाश पर टिक पाएगा, पर फिर भी एक बिना चमक के तारे में कोई पर ये एक आसान तरकीब नहीं थी, इसके लिए जरूरत थी कि वो नीचे धरती पर आए, मुझे ये जोखे में उठाना पड़ेगा, केवल एक ही तरीका है उन दोनों की मुराद पूरी करने का, और तारे को उपर वापस ले जाने के लिए मुझे इन दोनों की मुरादों को एक साथ लाना होगा, हां, और उन्हें एक दूसरे से प्रेम करने की और बढ़ाना होगा, हां, हां, ये तो बहुत आसान है, प्रियधर्ती, हा रहा हूँ मैं, ये, हां, जैसे ही तुम से मांगी मुरादें पूरी हो जाती है, तुम्हें फिर से तुम्हारी चमक मिल जाएगी और तुम अपने बाकी के दोस्तों से आकाश में मिल सकते हो अब, मिस्टर वेन और मिस्ट डेबरा तुम दोनों आखिर हो कहाँ हम्, पकड़ लिया मिस्टर विश ने वेन और डेबरा के बारे में पूरा होमबग कर लिया था डेबरा एक फूलों की दुकान पर काम कर रही थी और वेन को सुबा उसके पास से गुजरना था मिस्टर विश को बस यही करना था कि उन दोनों को मिलवा दें और उसे यकीन था कि उन दोनों को प्रेम हो जाएगा बहुत आत्म विश्वास था है न, वो इसलिए कि मिस्टर विश्यक सचा विश्वासी था कि विप्रीत आकरशित करते हैं दस में से नौ बार और उसने उमीद के साथ फूलों के दुकान के सामने इंतिजार किया लो वो आ रहा है समय आ गया है जादू की सुगंद इस्तिमाल करने का हाँ हाँ हलो सर, क्या आप फूल खरीना चाहेंगे? हाँ, एक गुलाब कैसा रहेगा? जिरूर, ये लीजे सर शुक्रिया जैसे ही वेन ने गुलाब को छुआ, गुलाब तुरंथ ही मुर्जा गया मुझे, मुझे पता होना चाहिए था हे, ये तो कुछ नहीं, बस इस पर थोड़ा पानी छेड़कने की जरूरत है, मुझे दीजे और जैसे ही डेबरा ने उसे चुआ, वो तुरंथ दुबारा खिल गया ये लीजे ओ, फिर से नहीं मुझे दीजे ये लीजे जानती हूँ क्या? बस इसे रहने दो मैं फूलों के काबिली नहीं हूँ, मैं बदकिस्मत हूँ, फिर भी शुक्रिया, बाई-बाई तो इस तरह एक उदास और निराश वे इन दुकान से चला गया मिस्टर विश ने उसे जाते देखा, और उसके चहरे को उदास होते देखा शायर ये इतना आसान नहीं है जतना मैंने सोचा था चलो अब अगली योजना पर चलते हैं तो अगली दिन मिस्टर विश ने एक और चाल आजमाई लू वो आ रहा है, इस बार आसपास कोई फूल रही है इससे ये चाल काम आनी चाहिए, एक, दो, तीन, और जाओ ओ, है, कैसे हो तुम? मैं अच्छा हूँ, शुक्रिया, तुम कैसी, तुम, तुम, क्या तुम उसके जंजीर कसके पकर सकती हो? हाहा, चिंता मत करो, ये काटता नहीं है, उस्ते तक अभी किसी पर भोका भी नहीं है तुम, नहीं, वापिसाओ तुम, आने वाले दिनों में, मिस्टर विश्ट ने बहुत सी अन्य चालें चली वो इस बात का ध्यान रखता कि बस में वे एक दूसरे के साथ बैठें और जैसे हिवेन बस पर चड़ता, तो वो खराब हो जाती ओ, नहीं वो कोशिश करता कि वो एक रेस्ट्रों में एक दूसरे से टकराएं और फिर से वेन की बतकिस्मती उससे पहले चली जाती ओ, नहीं ओ, यार साथ दिन तक बिना रुके प्रयास करने के अंत में, मिस्टर विश ने हार मान ली क्योंकि यदि आठवे दिन के सुर्योदे से पहले तारे को आसमान पर नहीं रख दिया जाता तो वो आकाश में अपनी जगा गमा देता और इसी के साथ मिस्टर विश की नौकरी भी चली जाती हाँ, मैं हार गया नने तारे मुझे एक शमा करना मैं दुबारा तुम्हें चमका नहीं सका मेरे ख्याल से हम दोनों के लिए ये बात अब पूरी तरह खत्म हो गई एक आंसो की बून मिस्टर विश की आँखों से गिरी जब उसने उपर रात के आसमान को देखा वहाँ ही कहीं उसका चोट ऐसा आफिस भी था वो उसे बहुत याद करेगा वो जान गया कि उसका काम कितना कमाल का था और वो कितना खुशकिसमत था कि वो लोगों को उनकी मुरादें देता था क्या? एक टूटावा तारा? मिस्टर विश की आँखें उमीद से भर गई जब उसने आसमान पर एक टूटतेवे तारे को देखा और ठीक उसी समय उस शाम को उसके जीवन में पहली बार मिस्टर विश ने अपनी आँखें बंद की और उस तारे पर एक मुराद मांगी प्रियतारे, मैं तुमसे मुराद मांगता हूँ कि ये चोटा सा तारा अपने हग की जगा पा सके आकाश में और जैसी उसने ये कहा ओ हाई! अम, हाई! इस पार मेरा कुत्ता मेरे साथ नहीं है तो क्या मैं? अप, हाँ, क्यों नहीं? क्या ये अजीब नहीं है कि हम तकरीबन हर दिन ये दूसरे से टकरा रहे हैं? अप, हाँ, मेरे ख्याल से हाँ मैं डेबरा हूँ आप से मिलकर बहुत अच्छा लगा मैं हूँ वेन जैसे ही उनकी हाथ मिले एक जादू सा हुआ डेबरा का सौभाग और वेन का दुर्भाग एक साथ मिल गए और एक दूसरे को संतुलित कर दिया जैसे कि ऐसे होना ही था ओ, ये तारा ये चमकने लगा है और कैसे? इसका मतलब मिस्टर विश ने देखा जब डेबरा और वेन एक दूसरे का हाथ पकड़ कर सड़क पर चल रहे थे हसते और खिल खिलाते हुए एक मधर मुसकान उसके चेहरे पर फैल गई हमने ये कर दिखाया नने तारे हमने ये कर दिखाया अब चलो, चलो घर चले तो मिस्टर विश वापस आ गया इस बादल वाले ओफिस में वो खुश था और प्रसन्य था कि उसने इस अंकट ताल दिया तारे को वापस उपर आसमान पर लगा दिया गया और मिस्टर विश अपने काम पर उसी हसमख तरीके से काम करता रहा और जहां तक वेन और डेबरा का सवाल है उन्हें एक दूसरे से सच्चा प्रेम हो गया जब उनका तारा खुशी-खुशी उन्हें उपर से देखता मुस्कुराता और टिम-टिमाता हुआ तो अगली बार जब तुम कोई तारा देखो और उसे देखकर कोई मुराद मांगो ये जान लो कि मिस्टर विश अपने काम पर लगा है इसे तुम तक पहुचाने के लिए